हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Sunil shorthand में। आज हम कंप्यूटर की साठ प्रश्नों को देखेंगे। पहला प्रश्न है, एक फाइल को सेव करने की कमांड कौन सी है? पांच ऑप्शन दिया हुआ है, control plus C, control plus S, control plus D, control plus Z, control plus X. सही आंसर होगा control plus S. Control plus C से किसी भी फाइल को सेव करते हैं, कंट्रोल प्लस एक्स से किसी फाइल को कट करते हैं। कौन सा कथन असत्य है? ऑप्शन ए है विंडोज सी यू आई है, B DOS G U I है, सी ऑप्शन है ए एवं बी दोनों, डी ऑप्शन है विंडोज जी यू आई है, ई ऑप्शन है D O S C U I. सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर दो, DOS G U I. G U I का फुल फॉर्म होता है ग्राफ ग्राफिकल यूजर इंटरफेस। तीन नंबर क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में कौन सा सर्च इंजन नहीं है? ऑप्शन ए है ईमेल, ऑप्शन बी है गूगल, ऑप्शन सी है याहू, ऑप्शन डी है अल्टविस्टा, ऑप्शन ई है एक्साइट। सही आंसर होगा ई, ए नंबर। चार नंबर क्वेश्चन को देखेंगे, दिया हुआ है एम एस वर्ड में कमांड कंट्रोल एस द्वारा। ऑप्शन ए है फाइल को डिलीट किया जाता है, फाइल को सेव किया जाता है, सी है फाइल को रीनेम किया जाता है, डी फाइल को क्लिपबोर्ड में डाला जाता है। ऑप्शन ई है इनमें से कोई नहीं। सही आंसर होगा बी, कंट्रोल प्लस एस से किसी भी फाइल को हम सेव करते हैं। पाँच नंबर क्वेश्चन को देखेंगे, दिया हुआ है निम्नलिखित में इंटरनेट क्या है? ऑप्शन ए नेटवर्कों का नेटवर्क, बी डेस्कटॉप पर एक फोल्डर, सी एक फाइल, डी एक hidden file, E Microsoft package. सही आंसर होगा ए नेटवर्कों का नेटवर्क। क्वेश्चन नंबर छः देखेंगे, निम्नलिखित में कौन सा एक्सेल फाइल की एक्सटेंशन है? Option A T X T, option B dot X L S, option C dot D O T, option D dot C O M, option E X L S. सही आंसर होगा Option B dot X L S. Question number सात देखेंगे, फोल्डर क्या है? Option number A operating system का नाम है, कुछ वांछित फाइलों एवं महत्वपूर्ण फाइलों का नाम है। Option C floppy, option D एक प्रकार की सीडी, ऑप्शन ई प्रोग्रामिंग भाषा। सही आंसर होगा option number B. Question number आठ देखेंगे, जावा फाइलों की एक्सटेंशन है dot Java, dot E Java, dot E Java, dot E Java X, dot J E. सही आंसर होगा option number B dot E Java. नौ नंबर क्वेश्चन को देखेंगे, निम्नलिखित में कौन सा एंटीवायरस सॉफ्टवेयर है? Option number A Excel, option number B Java, option number C Norton, option number D D base third. सही आंसर होगा option number C Norton. Question number दस देखेंगे, माउस अधिकतम माउस में पाँच बटनों में उपलब्ध है, तीन से पाँच बटनों में उपलब्ध है, एक बटनों में उपलब्ध है, तीन बटनों में उपलब्ध है, एक ही बटन में उपलब्ध है। सही आंसर होगा माउस में तीन बटन उपलब्ध है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह दिया हुआ है, कंप्यूटर क्रांति को गति प्रदान करते हुए अब यह व्यवस्था की गई है कि कंप्यूटर पर अंग्रेजी भाषा के साथ ही हिंदी भाषा का भी प्रयोग किया जा सकता है। यह व्यवस्था निम्नलिखित में से किस संस्था के प्रयासों के परिणाम स्वरूप सफल हुआ है? Option A C DAC, option B D R D O, option C Bhabha परमाणु केंद्र, ऑप्शन डी इसरो। सही आंसर होगा option number A C DAC. C DAC ने ही सर्वप्रथम सुपर कंप्यूटर बनाया था। इसका मुख्यालय पुणे में है। भारत इंडिया में सर्वप्रथम सुपर कंप्यूटर जो बना था उसका नाम था परमाणु परम एट हंड्रेड। क्वेश्चन नंबर बारह दिया है, पेपॉल मैसेज के रूप में प्रकट होने वाला नया कंप्यूटर वायरस है। पेपॉल के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सत्य है? ऑप्शन ए है, यह वायरस निजी कंप्यूटर उपभोक्ताओं को अपना निशाना बना रहा है। ऑप्शन बी, यह एक ऑनलाइन भुगतान सेवा है। ऑप्शन सी, ए और बी दोनों सही है। ऑप्शन नंबर डी, यह वायरस उपभोक्ता के कंप्यूटर की तलाश में इंटरनेट ब्राउजर में जाकर फाइलों को खोज करता है। ऑप्शन नंबर ई, उपयुक्त सभी सही है। सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ई, उपरोक्त सभी सही है।
क्वेश्चन नंबर तेरह दिया हुआ है, सीडी का पूरा नाम है। Option A quick disc, option number B cassette disc, option number C compact disc, option number D copper disc, option number E clear disc. सही आंसर होगा कम्पैक्ट डिस्क। क्वेश्चन नंबर चौदह, निम्नलिखित में कौन सा वेब ब्राउजर नहीं है? ऑप्शन ए माइक्रोसॉफ्ट का package, Internet Explorer, C Netscape Navigator, option number D B व सी दोनों, ऑप्शन नंबर ई इनमें से कोई नहीं। सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए माइक्रोसॉफ्ट का पैकेज। अब क्वेश्चन नंबर पंद्रह, बैच फाइलों की एक्सटेंशन है dot bat, dot batch, dot B, dot E X T B. सही आंसर होगा option number A dot bat. Question number सोलह, निम्नलिखित में से कौन सा माइक्रोसॉफ्ट पैकेज का भाग नहीं है? Option number A M S Excel, M S Word, M S Access, dot M S account. Question number सोलह का सही आंसर होगा option number D M S account. Question number सत्रह दिया हुआ है, एच टी एम एल फाइलों की कोडिंग लिखी जाती है नोटपैड में, option number B M S Word में, ऑप्शन नंबर सी डॉस में, option number D M S Excel में, ऑप्शन नंबर ई डेस्कटॉप में। सही आंसर होगा ए नोटपैड में। क्वेश्चन नंबर अठारह, विंडोज एक सुरक्षित फाइल है, ऑपरेटिंग सिस्टम है, ऑप्शन नंबर सी स्वचालित कार्यविधि है, ऑप्शन नंबर डी संपूर्ण संग्रह है। सही आंसर होगा सत्रह का अठारह का ए सुरक्षित फाइल है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, एप्लेट डॉक्यूमेंट एप्लीकेशन प्रोग्राम होता है। ऑप्शन नंबर ए एक स्टैटिक, ऑप्शन नंबर बी एक डायनेमिक, ऑप्शन नंबर सी एक एक्टिव, ऑप्शन नंबर डी एक पैसिव। सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी एक डायनेमिक। बीस नंबर क्वेश्चन देखेंगे, आठ बिट्स के समूह को कहते हैं। Option number A kilobyte, byte, megabyte, option number D gigabyte, option number E hertz. सही आंसर होगा बाइट। क्वेश्चन नंबर एक देखेंगे, इस प्रकार की मेमोरी को सामान्यतः टेम्पोररी या वोलेटाइल स्टोरेज कहते हैं। Option number A ROM, option number B flash memory, option number C virtual memory, option number D RAM, option number E इनमें से कोई नहीं। सही आंसर होगा option number D RAM. RAM का फुल फॉर्म होता है रैंडम एक्सेस मेमोरी। रोम का फुल फॉर्म होता है रीड ओनली मेमोरी।
क्वेश्चन नंबर दो देखेंगे, स्क्रीन को होल्ड करने वाला इक्विपमेंट कौन सा है? Option number A video, option number B desktop, option number C modem, option number D monitor, option number E इनमें से कोई नहीं। सही आंसर होगा option number D monitor. Question number तीन देखेंगे, फॉर्म करने के लिए पर्सनल कंप्यूटरों को एक साथ कनेक्ट किया जा सकता है। Option number A server, option number B super computer, option number C network, option D enterprise, option number E इनमें से कोई नहीं। तीसरा का सही आंसर होगा option number C network. Question number चार देखेंगे, में स्पेसिफिक नियम और शब्द होते हैं जो अल्गोरिथम के लॉजिकल स्टेप्स व्यक्त करते हैं। Option number A programming language, option number B syntax, option number C programming structure, option number D logic chart, option number E इनमें से कोई नहीं। सही आंसर होगा A programming language. Question number पाँच, एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है जो डाटा को सूचना में परिवर्तित कर उसे प्रोसेस करता है। Option number A monitor, option number B computer, option number C case, option number D stylus, option number E इनमें से कोई नहीं। सही आंसर होगा बी कंप्यूटर। क्वेश्चन नंबर छः देखेंगे, किसी शब्द को हाईलाइट करने के लिए आप क्या करेंगे? आप कर्सर को शब्द के आगे आगे रखते हैं और फिर option number A button down hold करते हुए माउस ड्रैग करते हैं, ऑप्शन नंबर बी माउस एक बार क्लिक करते हैं, ऑप्शन नंबर सी माउस को इर्द गिर्द रोल करते हैं। सही आंसर होगा option number A button down hold करते हुए माउस को ड्रैग करते हैं। क्वेश्चन नंबर सात देखेंगे, टेलीफोन सिस्टम द्वारा ट्रांसमिशन करने के लिए और पुनः वापस डिजिटल कंप्यूटर सिग्नलों को एनालॉग सिग्नलों में परिवर्तित करने वाला डिवाइस है। Option number A modem, option number B monitor, option number C digital camera, option number D scanner, option number E इनमें से कोई नहीं। सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए मॉडेम। आठवां, बिना केवल प्रयुक्त किए नेटवर्कों को कनेक्ट करने वाला डिवाइस को कहते हैं। Option number A distributed, option number B centralised, option number C open source, option number D wireless. सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी वायरलेस।
क्वेश्चन नंबर नौ देखेंगे, सेपरेट शीट में सेल को नियम निम्नानुसार परिभाषित किया जाता है। ऑप्शन नंबर ए रो और कॉलम का intersection, option number B table और डुप्लीकेट का intersection, option number C file और डाटाबेस का intersection, option number D fold और रिकॉर्ड का इंटरसेक्शन, ऑप्शन नंबर ई इनमें से कोई नहीं। सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए रो और कॉलम का इंटरसेक्शन। क्वेश्चन नंबर दस देखेंगे, कंप्यूटर संक्षेप केबी का पूरा नाम क्या है? Key block, option number B kernel boot, option number C kilobyte, option number D kitbit, option number E इनमें से कोई नहीं। सही आंसर होगा किलोबाइट। दस का ऑप्शन नंबर सी सही होगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, सॉफ्टवेयर का प्राथमिक प्रयोजन डाटा का खाली स्थान में परिवर्तित करना है। ऑप्शन नंबर ए वेबसाइट हो, ऑप्शन नंबर बी सूचना, ऑप्शन नंबर सी प्रोग्राम हो, option number D object, option number E इनमें से कोई नहीं। सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी सूचना। क्वेश्चन नंबर बारह देखेंगे, फ्लॉपी डिस्क में डाटा नामक रिंग्स पर रिकॉर्ड किया जाता है। Option number A stars, option number B rings, option number C tracks, option number D rounders, option number E इनमें से कोई नहीं। सही आंसर होगा option number C tracks. Question number तेरह, कंप्यूटर सिस्टम का वह भाग है जिसे कोई छू सकता है। Option number A hardware, option number B data, option number C software, option number D input, option number E इनमें से कोई नहीं। तेरह का सही आंसर होगा option number A hardware. Hardware उसे कहते हैं जिसे हम किसी को भी छू सकते हैं, सॉफ्टवेयर जो हमें डाटा को हम टच नहीं कर सकते, अनटचेबल। क्वेश्चन नंबर चौदह, फ्लॉपी डिस्क का उपयोग किस लिए होता है? श्रेष्ठ उत्तर चुनिए। Option number A computer screen को इरेज करने, ऑप्शन नंबर बी प्रिंटर को कार्यरत करने, ऑप्शन नंबर सी कंप्यूटर को अनलॉक करने, ऑप्शन नंबर डी सूचना स्टोर करने, ऑप्शन नंबर ई इनमें से कोई नहीं। चौदह का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी सूचना स्टोर करने के लिए। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, सीपीयू का पूरा नाम क्या है? Computer processing unit, option number B central processing unit, option number C computer protection unit, option number D central processing upload, option number E इनमें से कोई नहीं। सही आंसर होगा option number B central processing unit. CPU CPU को ही कंप्यूटर का दिमाग भी कहा जाता है।
क्वेश्चन नंबर सोलह दिया हुआ है, प्रयोक्ता जो एप्लिस करना चाहता है उसे कंप्यूटर द्वारा एग्जीक्यूट किए जाने वाले इंस्ट्रक्शन में ट्रांसलेट करने की प्रक्रिया को कहते हैं। Option number A programming, option number B debugging, option number C modelling, option number D system testing, option number E इनमें से कोई नहीं। सही आंसर होगा option number A programming. Question number सत्रह, इनपुट डिवाइस एक उदाहरण है। Keyboard, option number B monitor, option number C printer, option number D central processing unit, option number E इनमें से कोई नहीं। सही आंसर होगा कीबोर्ड। किसी भी डाटा को जब हम बाहर से अंदर की ओर भेजते हैं उसे हम इनपुट कहते हैं। कीबोर्ड भी इनपुट है, माउस भी इनपुट है, प्रिंटर आउटपुट है, मॉनिटर आउटपुट है। क्वेश्चन नंबर अठारह, वेबसाइट एड्रेस एक यूनिक नाम होता है जो वेब पर एक स्पेसिफिक खाली स्थान को आइडेंटिफाई करता है। Option number A web browser, option number B website, option number C PDA, option number D link, option number E इनमें से कोई नहीं। सही आंसर होगा option number B website. Question number उन्नीस देखेंगे, में ऐसी कमांड्स होती है जिन्हें सिलेक्ट किया जा सकता है। Pointer, menu, icon, button, option number E इनमें से कोई नहीं। सही आंसर होगा option number B menu. Question number बीस, वर्ड प्रोसेसिंग प्रोग्रामों द्वारा किस प्रकार की फाइल क्रिएट की जाती है? Option number A database file, option number B storage file, option number C worksheet file, option number D document file, option number E इनमें से कोई नहीं। सही आंसर होगा डॉक्यूमेंट फाइल। क्वेश्चन नंबर इक्कीस, किसी विद्यमान डॉक्यूमेंट में परिवर्तन करने को कहते हैं। Option number A editing, option number B creating, option number C modifying, option number D adjusting, option number E इनमें से कोई नहीं। सही आंसर होगा option number A editing. Question number बाईस, आपके कंप्यूटर का एवरीथिंग कंपोनेंट या तो होता है। ऑप्शन नंबर ए सॉफ्टवेयर होता है या CPU RAM, option number B application software होता है या system software, option number C input device होता है या output device, option number D hardware होता है या सॉफ्टवेयर। सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, कंप्यूटर का कोई भी एवरीथिंग कंपोनेंट या तो हार्डवेयर होता है या तो सॉफ्टवेयर।
क्वेश्चन नंबर तेईस, ऐसा शब्द है जिन्हें प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में अपने प्रयोग हेतु अलग रखा है। Option number A control words, option number B control structures, option number C reserved words, option number D reserved keys, option number E इनमें से कोई नहीं। तेईस का सही आंसर होगा option number C reserved words. Question number चौबीस, टेप ड्राइव डाटा को एक्सेस ऑफर करता है। Option number A timely, option number B sporadic, option number C random, option number D sequential, option number E इनमें से कोई नहीं। चौबीस का सही आंसर होगा option number D sequential. Question number पच्चीस दिया हुआ है, रैम का पूरा रूप है random access memory, option number B registered application module, option number C real time access memory, option number D remote access machine, option number E इनमें से कोई नहीं। सही आंसर होगा रैंडम एक्सेस मेमोरी। रैम को रैंडम एक्सेस मेमोरी कहते हैं। क्वेश्चन नंबर छब्बीस, प्रिंटिफाइड मीनिंग वाला करेक्टरों का एक समूह है। Option number A file, option number B database, option number C field, option number D keyboards, option number E इनमें से कोई नहीं। छब्बीस का सही आंसर होगा डी कीबोर्ड। कीबोर्ड पर ही सभी कैरेक्टर एकत्र होते हैं। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, पत्र लिखने जैसे कार्य करने के लिए प्रयुक्त सॉफ्टवेयर के प्रकार को कहते हैं। Option number A G U I software, option number B utility software, option number C application software, option number D user needs software, option number E इनमें से कोई नहीं। सही आंसर होगा सत्ताईस का option number C application software. अट्ठाईस, dot B A S, dot D O C और डॉट एच टी एम किसके उदाहरण है? Option number A database, option number B domain, option number C extension, option number D protocol, option number E इनमें से कोई नहीं। सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी एक्सटेंशन। ये सभी एक्सटेंशन के प्रकार हैं। क्वेश्चन नंबर उनतीस देखेंगे, एक यूनिक नाम होता है जो आप सूचना की किसी फाइल को देते हैं। Option number A folder, option number B device letter, option number C file name, option number D file name extension, option number E इनमें से कोई नहीं। सही आंसर होगा option number C file name. Question number तीस, कंपाइलर हायर लेवल प्रोग्रामों को मशीन लैंग्वेज में ट्रांसलेट करता है जिसे सोर्स कोड कहते हैं। Option number B object code, option number C compiler code, option number D beta code. तीस का सही आंसर होगा option number B object code.
क्वेश्चन नंबर इकतीस देखेंगे, किसी प्रोग्राम को ठीक से निकालने के लिए आवश्यक है। Option number A deleting, option number B removing, option number C uninstalling, option number D disabling, option number E इनमें से कोई नहीं। ऑप्शन नंबर सी सही होगा, अनइंस्टॉलिंग। किसी भी फाइल को हटाने के लिए हम अनइंस्टॉलिंग होना आवश्यक है। ऑप्शन नंबर क्वेश्चन नंबर बत्तीस दिया हुआ है, में बटन और मेनू होते हैं जो सामान्यतः प्रयुक्त कमांडों को क्विक एक्सेस उपलब्ध कराते हैं। Option number A tool bar, option number B menu bar, option number C window, option number D find, option number E इनमें से कोई नहीं। बत्तीस का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, उसे मेनू बार कहते हैं। क्वेश्चन नंबर तैंतीस, कंप्यूटर बंद हो जाने पर के कंपोनेंट लॉस्ट हो जाते हैं। Option number A input, option number B output, option number C memory, option number D storage, option number E इनमें से कोई नहीं। सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, मेमोरी के स्टोरेज नष्ट हो जाते हैं। क्वेश्चन नंबर चौंतीस, इंस्ट्रक्शंस की सीरीज को जो कंप्यूटर को एक या अधिक पर्टिकुलर टास्क परफॉर्म करने के लिए कहती है। Option number A words activation, option number B database, option number C spreadsheet, option number D program, option number E इनमें से कोई नहीं। सही आंसर होगा इनमें से कोई नहीं। ऑप्शन नंबर डी सही होगा चौंतीस का, प्रोग्राम, उसे प्रोग्राम दिया हुआ है। क्वेश्चन नंबर पैंतीस, नंबर पैड से डायरेक्शनल एरो के रूप में काम करने लेने के लिए कुंजी दबानी पड़ती है। Option number A num lock, option number C caps lock, option number C arrow lock, option number C shift, option number E इनमें से कोई नहीं। सही आंसर होगा क्वेश्चन नंबर पैंतीस का ऑप्शन नंबर ए। जब आप कीबोर्ड में नम्स लॉक दबा देंगे तो आपका नम लॉक नंबर की माउस की तरह काम करता है, वह अप डाउन लेफ्ट राइट का काम करने लगता है। क्वेश्चन नंबर छत्तीस, किसी भी कंप्यूटर सिस्टम में सबसे छोटा यूनिट है जो ऐसे आठ मिलकर एक बाइट बनता है। Option number A bit, option number B binary, option number C octal, option number D gigabyte, option number E इनमें से कोई नहीं। सही आंसर होगा option number A bit. Question number सैंतीस, किसी ऑब्जेक्ट की प्रॉपर्टीज में एक्सेस के लिए यूज की जाने वाली माउस टेक्निक निम्नलिखित है। Option number A dragging, option number B dropping, option number C right clicking, option number D shift clicking, option number E इनमें से कोई नहीं। सही आंसर होगा option number C right clicking. जब हम किसी फाइल की प्रॉपर्टीज में जाना चाहते हैं तो हमें माउस का राइट बटन क्लिक करना चाहिए।
क्वेश्चन नंबर अड़तीस, कंप्यूटर से हार्ड कॉपी उपलब्ध कराता है। सही question number A email, option number B fax, option number C software, option number D printer, option number E इनमें से कोई नहीं। सही आंसर होगा printer, option number D. Question number उनतालीस, टिपिकल नेटवर्क में सबसे महत्वपूर्ण या पावरफुल कंप्यूटर है। Option number A desktop, option number B network client, option number C network server, option number D network station, option number E इनमें से कोई नहीं। सही आंसर होगा option number C network server. Question number चालीस, पीसी का पूरा रूप है। Option number A personal computer, option number B process control, option number C production computer, option number D painful creation, option number E इनमें से कोई नहीं। सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, पीसी को पर्सनल कंप्यूटर कहते हैं। समाप्त हुआ।